Hello friends, welcome to mini stitch. Friends, आज मैं आपको पुराने स्वेटर ही से अब बिल्कुल नए ट्रेंड की बहुत ही सुंदर कैप बनाना बता रही हूँ। इसमें से जो एक स्लीव मैंने यूज़ किया हुआ है, इसमें से socks बनाया है एंकल लेंथ। तो कैप बनाने के लिए पहले नीचे वाले हिस्से को हम हटा देंगे। फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पे वो ओल्ड वाला स्वेटर यूज़ किया है। अब इसमें से हम फ्रंट वाले हिस्से से एक स्क्वायर कपड़ा कट कर लेंगे। स्क्वायर कट करने के बाद हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे। एक बार फिर हम इसको सेंटर से फोल्ड कर देंगे। ये फोर लेयर में फोल्ड हो गया है। अब यहाँ पे जहाँ फोल्ड साइड है कॉर्नर से हम इसमें सेवन इंच पे मार्किंग करेंगे। सेवन इंच का राउंड यहाँ पे हम इसमें बना देंगे। फ्रेंड, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आज तक का सबसे आसान तरीका है baby cap बनाने के लिए। तो इसमें से जो हमने मार्किंग किया उसके ऊपर से हम कट कर देंगे।
आ जा रहा भाई।
एक्स्ट्रा आउटसाइड वाला है जो उसको हटा देंगे। ये हमारा एक सर्कल रेडी हो गया है। अब हम एक स्ट्रिप और लेंगे, नाइनटीन इंच लेंथ का है और फोर इंच विड्थ का है। अब हम इसको सीधा कट कर लेंगे और ये दोनों साइड हम जो सिलाई उसको हटा देंगे। तो ये दो स्ट्रिप से हम कैप बनाएंगे। तो कैप बनाने के लिए हमें सबसे पहले करना क्या है, जो लंबे वाला स्ट्रिप था उसको दोनों साइड से अटैच कर देंगे। इसको अटैच करने के बाद सीधा करेंगे। अब हम लेंगे राउंड वाला पीस। राउंड वाला पीस रखेंगे। इसमें जो किनारी है वहाँ से हम हाफ इंच पे निशान लगा लेंगे। अगर आप चाहें तो इसको पूरा सर्कल में हाफ इंच पे निशान लगा लें और वहाँ पे सुई धागे की हेल्प से लंबे लंबे टॉक्स डालते हुए इसमें धागा डाल लेंगे पूरे में। और अब हम धीरे धीरे धागे को खींचेंगे और ये इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगा। और फ्रेंड्स, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अब हम जो स्ट्रिप हमने लिया था उसको अटैच कर लिया था। अब ये राउंड वाले को सेम इसी के बराबर का रखेंगे। धागे को इतना खींचेंगे कि इसी के सेम लेंथ का रह जाएगा। अब इसको हम डबल करेंगे और इधर बाहर की साइड से अटैच करना स्टार्ट करेंगे और पूरे राउंड में हम राउंड वाले के साथ में इसको अटैच कर देंगे स्ट्रिप को डबल करके। फ्रेंड्स, यहाँ पे जो इसकी स्लीव का यूज़ किया मैंने उसमें से एंकल लेंथ के मोज़े बनाए हैं। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उसको भी देख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके के साथ मैंने बनाया है उसको।
अब इसमें हम पूरे में सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई कंप्लीट हो गई है। धागे और सुई दोनों को हम यहाँ से हटा देंगे। ये कुछ इस प्रकार का हमारा कैप दिखाई देगा। अभी आगे और देखेंगे आप इसको एकदम से ये बहुत ही फैशनेबल हो जाएगा। इसमें पहले जो ब्लैक वाला धागा उसको हटा देंगे। अब यहाँ पे एक छोटा सा पीस ले रहे हैं six by five inch length और विड्थ का। अब इसके दोनों साइड में हम थोड़ा थोड़ा सिलाई लगाएंगे और बीच से इसको ओपन छोड़ देंगे। अब इसको ऐसे रखेंगे जैसे यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ और दोनों छोर पे सिलाई लगाएंगे। ये दूसरा साइड में भी सिलाई लगाएंगे यहाँ पे और इसको अब हम सीधा करेंगे। इसके जो अंदर के कॉर्नर हैं उनको अच्छे से बाहर की साइड में निकाल लेंगे और इससे हम एक बो रेडी करेंगे। इसको सुई धागे से सिल लेंगे और जो कैप का सेंटर वाला हिस्सा है उससे हम टू इंच साइड में करके इसको अटैच कर देंगे और साथ में एक हम इसमें सुंदर सा बटन लगाएंगे। ये फ्रेंड्स हमारी कैप रेडी हो गई है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी। ये देखिए इसका लुक कुछ इस प्रकार का आएगा।